ऑल मेन, आने वाली जनरेशन जो हमारी जनरेशन है, ये जितनी भी चल रही है, इनका erectile dysfunction होगा। हम लिखित में दे दे रहे हैं। तुम कहोगे भाई क्या बोल रहे हो भाई, तो ज्यादा हो गया भाई, ऑल मेन कैसे हो सकता है भाई? भाई तुम जानते नहीं हो मुझको, मैं रोज जब चाहूं, मैं ना चाहूं तब मैं रॉकेट हूं। रॉकेट की तरह मेरा तैयार है लॉन्च करने को। मैं भाई सुबह उठता हूं भाई, हमारा टेंट ऑलरेडी लगा होता है, ऑटोमेटिक सोते सोते हमारा टेंट लग जाता है। इतना स्ट्रांग भाई आदमी हूं मैं। तुम कहोगे हमको तो कोई प्रॉब्लम नहीं भाई इरेक्शन में, हम तो खड़ा रहता है पूरे टाइम, टन्नाया रहता है भाई, जबर बात है भाई, तब भी होगा तुमको। तुम रोज सुबह उठो, चाहे कितना तुम्हारा रॉकेट हो, आउटर स्पेस में बिल्कुल तैयार है, तुम जब भी चाहो और तुम अपना फोन खोलते हो तो तुम शायद तीन बार मुठ मारते हो, चार बार मुठ मारते हो, पांचवी बार फिर भी खड़ा हो जाता हो। तुम कहो मैं तो बहुत बड़ा मर्द हूं भाई। डजंट फकिंग मैटर। सबसे बड़ा प्रश्न आता है तुम्हारे इसको जो अपने आप से पूछना है, मेरे भाई लास्ट सेवन डेज में, अब झूठ मत बोलना, <laughs> अरे हम तो हिला, लास्ट सात दिन में जितना हिलाए हो, क्या तुम अपने दिमाग में ट्रेस कर सकते हो वो क्या क्या चीजें थी इन पर्टिकुलर जिन पे हिला रहे थे? मैं नाम की बात नहीं कर रहा हूं, मैं शेप की बात कर रहा हूं, मैं किस चीज पे हिला रहे हो, क्या कॉन्सेप्ट है, क्या सब कॉन्टेक्स्ट है, समझना अब इस चीज को। तुम एक सिंपल सा हम करते हैं, एक 300 साल पुराना एक आदमी लेते हैं जो एग्जैक्ट तू ही है, लेट्स से 300 साल पहले भी तू एक धरती पे चल रहा था, सेम शरीर, same testosterone level, same sex drive और सेम दिमाग, सेम एज, वो हिलाता था, तू भी हिला रहा है। तू और आज की पूरी जो जनरेशन है जो हिला रही है, वो किस पे हिला रही है? 200 साल के तुम्हारे जितने भी वर्जन्स थे वो किस पे हिला रहे थे? कॉमन सेंसिकल आंसर है, 200 साल 300 साल पुराने वाले जितने भी थे, लौंडे तो एग्जिस्ट किए हैं, हिला तो वो भी रहे थे, लेकिन वो हिला रहे थे मोस्टली इमेजिनेशन में सोच लिया, या हम जो रियल लाइफ में अपने अराउंड औरतें या लड़कियां देख रहे हैं, मैं हेटेरोसेक्सुअल लौंडों की बात कर रहा हूं, उन पे मेरी सराउंडिंग यानी the most realistic depiction of women in reality in nature जो होगा उस पे वो फैंटेसी है, तो बहुत ही रियलिस्टिकली ड्रिवन है वो। मैं जिस चीज को देख के स्टिमुलेट हो रहा हूं, मेरे जो ट्रिगर्स डेवलप हो रहे हैं वो दी मोस्ट रियलिस्टिक ट्रिगर हैं। तुम्हारे आज कहां हो रहे हैं मेरे भाई? ओ, ओ जाने जाना, लास्ट सात दिन में जरा ट्रेस करना, नॉट हाउ मेनी टाइम्स तुमने हिलाया है, बट तुम्हारा खड़ा भी किस चीज पे पर्टिकुलर होता है जिस पे तुम उसके बाद हिलाते हो। जो प्रक्रिया है हिलाने की, उसका एंटिसिपेशन जो खड़ा होता है उसको सोच के, अबे यार उस वक्त घर पे कोई नहीं, अरे यार रूम मिला अकेला, अरे यार आओ थोड़ा सा कुंडी लगाएँ, अ, तेरा दिमाग ऑटोमेटिकली टर्न ऑन हो चुका होता है सिर्फ इस ख्याल से। तू समझना प्रोसेस ये नहीं तू जो हमें लगता है कि हमने किस चीज पे एंड किया, किस चीज से बिना सोचे बिगिन हुआ प्रोसेस, वही पूरा खोट हो गया, क्योंकि जिस चीज से शुरू हुआ इरेक्शन उससे कनेक्टेड है।
तो मेरे को एक बात बता, जो चीज जो तू स्टार्ट करता है बिना सोचे समझे कि यही है मेरा स्टिमुलाई या स्टिमुलस, सो तुम में से बहुत सारे लोग हो सकते हैं। अब तुम सबको अपना ट्रेस करना है क्या है जिससे तुम्हारा इरेक्शन खड़ा होता है या इरेक्शन होता है। क्या चीजें तो तुम्हारा खड़ा कर रही है आज के टाइम पे। जो जो अपना फोन हाथ में लेके बैठो, ये मत बोलना भोसड़ी वालों, अरे हमारी तो गर्लफ्रेंड है भाई, हम नहीं करते, अरे भाई हमारी तो शादी हो रखी है भाई जी। <laughs> आजकल के बच्चे 35 एंड 24 वाली सबसे बड़ी ऑडियंस है मेरी, एंड I love it जो वहां पे आते हैं <laughs> आजकल के लच्चों की तो गांड फट गई। स्टेटिस्टिकली डेटा जो बोल रहा है, सबसे ज्यादा जो हिलाने वाले लोग हैं वो एक्चुअल में शादीशुदा लोग हैं। ओनली फैंस के I think मेरे को इस वक्त नंबर याद नहीं, तो मेजोरिटी परसेंटेज में जो सब्सक्रिप्शन है वो शादीशुदा आदमी है। एंटिसिपेशन क्या था, वो कौन सा किंक है? तुम अगर सब रेडिट्स खोल के हिलाते हो, वो सब रेडिट किस पर्टिकुलर किंक, किस पर्टिकुलर लैंग्वेज, किस पर्टिकुलर तरह के ट्रीटमेंट, किस पर्टिकुलर तरह का फोकस पे आधारित हैं। वो है तेरा कंडीशन्ड इरेक्शन करने का स्टिमुलस। तू ये समझ नहीं रहा। तू समझता है क्लासिकल कंडीशनिंग क्या होती है, ऑपरेंट कंडीशनिंग क्या होती है? तू अपना ब्रेन वायर कर रहा है, तू अपना एक्चुअल में इरेक्शन डजंट फकिंग मैटर फिजियोलॉजिकली। तू चाहे कितना प्रबल इंसान हो, कितना बलवान हो भाई, मेरे तो कभी जब पूरा टाइम खड़ा रहता है, डजंट फकिंग मैटर। तू रियलिटी से स्टिमुलस हटा ले रहा है और तू बांध रहा है किसी तरह की सब कंटेक्सचुअल किंक से, किसी तरह की सब कंटेक्सचुअल ह्यूमिलिएशन फैंटेसी से। यानी कि या तो ह्यूमिलिएट तू हो रहा है या तू ह्यूमिलिएट कर रहा है। डोमिनेशन, सबमिशन, एक होता है दिमाग के अंदर सब चीजें हो रही हो और बाहर कुछ नहीं प्रेजेंट है। तेरा दिमाग काबिल ही नहीं है तेरे को इतना दूर ले आ पाए कि तेरे को वायर कर रहे सिर्फ इसी चीज से कि तेरा द एंटिसिपेशन कि ये होने वाला है, मैं ये वो किंक देखने वाला हूं, मैं वो सब रेडिट खोलने वाला हूं, मैं वो porn खोलने वाला हूं, मैं इस तरह की कैटेगरी खोलने वाला हूं, वही खड़ा कर दे रही है भाई। खोला भी नहीं, तुम्हारा प्रिपेयर है भैया टन्ना निकले, आए आए, आए मजा आएगा भाई, वापस देखेंगे। आज के समाज में भौंसड़े खुल गए आदमियों के, गांड फट के हाथ में आने वाली है। Next to next to next generation में लौंडो के, तुम क्या कह रहे हो erectile dysfunction, मैं कह रहा हूं साइकोलॉजिकल erectile dysfunction की बात कर रहा हूं। चाहे कितना खड़ा होता हो, तुम जब रियल इंसान से मिलोगे और वो एंटिसिपेशन होगा ही नहीं, क्योंकि वो सारे सब कॉन्टेक्स्ट गायब हैं, वो सारे कॉन्टेक्स्ट गायब हैं, वो सारे किंक गायब हैं, वो जितना भी तुम सोच रहे हो वो नहीं होने वाला भाई। तुम जिस गांड हिलाते हो वो तुम्हें नहीं मिलने वाली। आओ मैं तुम्हें कागज में साइन करके देते रहा हूं। तुम जिस बॉडी पे हिला रहे हो इंस्टाग्राम पे जो भी है वो रियल रियलिटी है ही नहीं। और अगर है भी, बात समझना, let's say तुमने भाई बहुत लकी हो तुम, तुम्हें मिल गई इंस्टाग्राम मॉडल, Oh my God, I am the luckiest motherfucker on the planet. कितने साल रह लेगी वो वैसे? तुम्हारा लंड तो खड़ा होने वाला है let's say पैंतालीस तक। तुम जब गबरू जवान मादर चोद हो भाई, जेनेटिकली एंडाउड हो भाई तुम। तुम्हें तो है कि हमें सेक्स करना है फिफ्टी तक, क्यों नहीं करोगे, मर्द हो। To want to have sex with your partner कोई बुराई थोड़ी है वो उस के। Let's say वेंचो थर्टी की जहां वो हुई, गया, बच्चे हो गए, गया घंटा जिस चीज को तो फिर से वापस आओ स्टिमुलस से, जिससे तुमने अपने आप को बैठ के बाहर कर दिया है, जिससे तुम एंटिसिपेशन से तुम्हारा खड़ा होता है, जब वो चीज गायब हो गई, चाहे तुम्हारा कितने टाइम खड़ा होता हो या कितनी बार खड़ा हो, जब अपने पार्टनर के साथ हो गया वो एंटिसिपेशन ही नहीं दिखेगा, वो दिखेगा ही नहीं जो तुम्हें खड़ा करता है, तुम्हारा लंड खड़ा ही नहीं होगा। लेकिन दूसरे कमरे में जाके जहां ऑन करोगे फोन, टन, ये है Porn एडिक्शन। तुम्हारी शादी टूट जाएगी, रिश्ते टूट जाएंगे, मादर चोद, ये Porn से भोसड़े की शादी करोगे तुम, किससे कर रहे हो? सब रेडिट में जो चूतिए नल्ले ढल्ले माँ के लौड़े चूतिया बैठ के हिला रहे हैं गांडू कहेंगे, जिनकी जिंदगी में कुछ रह नहीं गया, कुछ नहीं, भोसड़ी के पता नहीं कौन सी कौन सी फैंटेसियां ले लेके अपने आप को अपनी माँ चोद रहे हैं बैठ के अपनी जिंदगी में, एक्चुअली अपने दिमाग के अपने फ्यूचर की भोसड़ी वाले, वो आएंगे तुम्हारी मदद करने। आ जाओ भोसड़ी के कमरे में बैठ के चार लोग फोन खोले ना, एक दूसरे का हिला लेना बैठ के, यही करोगे। और हो सकता है एक दिन कर भी रहे हो गांडू की तरह, कमरे आके बैठ के हम अपने दोस्त भाई हम सब पवन भाई ऐसा करते हैं, डायरेक्ट मैसेज कर लेते हैं और सब बैठ के एक आ, भाई हम ही पूरी कर लेना, वो गंदी गंदी बातें करके मादर चूतिए कहीं के साले, अपनी जिंदगी गांड नहीं मार रहे हो, रियलिस्टिकली बात कह रहा हूं, मेरी बात समझना। फैंटेसी किंक ये सब बुरी चीजें नहीं है भोसड़ी के, लेकिन दिमाग में होनी चाहिए। लेकिन जहां दिमाग से निकल गया वो और तुमने एक externally perfect version, a very distorted perfected reality में तुम घुस गए, जहां पे स्टिमुलाई की अब कोई सीमा नहीं रही, क्योंकि हर कोई सीमा तोड़ रहा है, क्योंकि हम उसको फिक्शनली अब उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। अबे वो कितनी डेंजरस चीज है, क्योंकि तेरा दिमाग तो उसको बायोलॉजिकली रियल स्टिमुलाई की तरह देख रहा है ना। तेरी जो कंडीशनिंग हो रही है कि मेरा खड़ा होगा, उसका जो एक टाइम पे 200 साल पहले उसी सेम फैंटेसी में एक सीमा थी, वो थी नेचुरल सीमा भोसड़ी के, वहां तक तेरा वो फैंटेसी भी खड़ा करेगी, तू कहेगा हाँ मैं एक हेल्थी सेक्सुअल इंडिविजुअल हूं जिसकी फैंटेसीज हैं। That would have been the statement. आज ऑपोजिट हो गया है, मैं एक इंडिविजुअल हूं जिसकी फैंटेसीज हैं और वो हेल्थी सेक्सुअल इंडिविजुअल रहा ही नहीं, क्योंकि वो फैंटेसी के अलावा कुछ उसका हो ही नहीं सकता। बहुत सारे खुल जाते हैं, उसका, उसकी बॉडी बंद हो जाती है सेक्सुअली ऑपरेट करना। वो हर सेक्सुअल, तुम अगर कोई लड़की अभी तक देख रही है, I don't know, I don't think कोई लड़की शेयर करेगी, मैं तुम्हें लिख के दे रहा हूं कितनी सारी लड़कियां हैं जो टायर्ड हैं लौंडों से, क्योंकि वो एक तरह की फैंटेसी या दो तरह की फैंटेसी घसीटते रहते हैं सेक्स में। उनको नॉर्मल सेक्स करना ही नहीं आता, उनको लव मेकिंग आती ही नहीं है, उनको अपने प्यार, अपने पार्टनर के साथ प्रेम करना नहीं आता। वो कभी हाथ डाल के एक रोमांटिक होता है अपने यार हक करना जो भी होता है भाई, अपना टाइम स्पेंड करना अपने पार्टनर के साथ रोमांटिकली, मेकिंग लव जिसे कहते हैं भाई, इंसान को बस प्यार करना जो होना चाहिए आइडियली भोसड़ी के, हम उससे दूर जा चुके हैं हर जगह, क्योंकि उसका खड़ा ही नहीं होगा लंड का उसके अलावा।
होगा ही नहीं, उसकी प्रॉब्लम नहीं है वो एक्चुअल में इतना भयंकर लेवल पे कंडीशन हो चुका है कि उस सेक्स का उसने कनेक्शन जोड़ दिया है, जहाँ सेक्सुअल अराउजल आया, वो डायरेक्टली उसका ब्रेन ऑटोमेटिक उसको वहाँ लेके जाता है। तो हर चीज़ में वो लड़की के साथ वो क्या कर रहा है, लड़की हो सकता है स्टार्टिंग में एंजॉय भी कर रही है, चलो ठीक है सेक्सुअल फैंटेसी कर लेते हैं। उसके बाद भाई तुम समझते नहीं हो कि भोसड़ी तुम्हें लगता है उसको बोलने लग रहा है कि ये वियर्ड है मात्र चोट पागल पागल है। एक्सट्रीम हर चीज़ का गंदा होता है, एक्सट्रीम हर चीज़ का खराब होता है। हम लिटरली आज के टाइम पे एक्सट्रीम्स में जी रहे हैं, स्पेशली सेक्स में, porn इंडस्ट्री में, और स्पेशली कस्टमाइजेबल एप्स में जहाँ पे लोग अपनी फैंटेसीज को वो कर रहे हैं यार, इनेबल कर रहे हैं, इनेबलर मिल गए हमें। रेडिट से भयंकर घिनौनी ऐप नहीं है इनेबल करने में तुम्हारी कोई भी सेक्सुअल टेंडेंसी या किंक हो उसको। तुम साले मल्टीप्लाई उसको प्रोलिफरेट कर रहे हो उस लेवल पे जो तुम्हारे लिए इतनी अनहेल्थी है, तुम्हारा ब्रेन पूरा चेंज कर देगी, तुम्हारी जिंदगी के लौड़े लग जाएँगे। यहाँ बहुत सारे लोग होंगे जो शायद लिखेंगे नहीं, पर तुम्हारा लंट खड़ा नहीं होता अपने पार्टनर के साथ। इसीलिए शादीशुदा भोसड़ी के ओनली फैन से बैठे हुए गांडू की porn देखते रहते हैं पूरे दिन। क्यों? क्योंकि तुम्हारा खड़ा होता तो है नॉर्मली बहुत बढ़िया, लेकिन उसको देख के खड़ा होता है तो तुम्हारी एक्चुअल में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन erectile dysfunction की प्रॉब्लम है क्योंकि तुम्हारे पार्टनर के साथ लौड़े लगाते हैं अनलेस तुम कोई किसी तरह का प्ले नहीं कर रहे हो। और वो वही है, तुम्हें हमेशा उस जगह पे उस फैंटेसी को रिप्लेस करना है, अपने पार्टनर को तुम्हें एक मोल्ड में तुम्हें डालना है उस फैंटेसी के। अपने पार्टनर के साथ सेक्स नहीं कर रहे हो तुम, तुम कर रहे हो पार्टनर पहले वो बने फिर मैं उसके साथ कर पाऊँगा क्योंकि मुझे वो फैंटेसी चाहिए। पार्टनर से प्यार में आ चुका है। ये हालत हो चुकी है भाई आज के समाज की। ये सब बातें मैं इतनी खोल के इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि लाड़ कोई नहीं करेगा, ना बाहर बाहर कर रहा है कोई, ना इस देश में कर रहा है। समझ रहे हो? करने के लिए भी दिमाग चाहिए ना, लॉजिक से घुसेड़ना पड़ता है, कनेक्शन जो मैं बना रहा हूँ ये करना पड़ता है। ये पूरी पूरी जनरेशन का भोसड़े खड़ा होना बन जाएगा साइकोलॉजिकली। और तुम्हें लगता है कि साइकोलॉजिकल नहीं होता तो भोसड़ी स्ट्रेस से erectile dysfunction कैसे होता है? ऑफकोर्स साइकोलॉजी से फर्क पड़ता है। घर पे अगर कोई ना हो तो मैं अगर खाली घर में जाते हो, आधे ज़्यादा लोग तो भोसड़ी घर में कोई दोस्त रह रहा है, कोई ये रह रहा है या नौकरी करने जा रहे हैं तो नहीं कर रहा। अभी खाली हो माचू तो पूरे दिन लेटे रहो गांडू की तरह। क्यों? क्योंकि हमारे को प्लेटफॉर्म्स मिल गए ना, प्लेटफॉर्म्स मिल गए जिसमें हम और ज्यादा अब एंगेज रह सकते हैं, हम बातें कर सकते हैं, हम, हम चार लोग ढूंढ सकते हैं जिनसे हम और उसको चीज को इनेबल कर रहे हैं। साला लिटरली एडिक्शन को इनेबल करने वाली चीज हो गई। तुमको अगर स्टोरी आर्क पे चलना है, शुद्धि का तीसरा video है, शुद्धि मूवमेंट जो फर्स्ट फेज है बहनचोद, अगर स्टोरी आर्क पे चल रहे हो अपनी जिंदगी की और तुमने कहा छह महीने से एक साल मेरे को बहुत तंदुरुस्त व्यक्ति बनना है, शक्तिशाली बनना है यार, पावरफुल बनना है, तो पावरफुल भाई जो इंसान कह रहा है मैं जिम जाके पावरफुल बनूँगा, उससे बड़ा चूतिया भी कोई नहीं है, वो भी चूतरदास है। असली पावर यहाँ से शुरू होती है। यहाँ से अगर पावरफुल बनना स्टार्ट हुए तो बॉडी, सोल, स्पिरिट, कर्म, धर्म, हर तरह से सोशली, लोगों के साथ, कर्तव्य से, हर तरह से तुम ताकतवर बनोगे, एक हायर बीइंग बनोगे, अपने एक हायर सेल्फ पे ऑपरेट कर रहे हो।
और उसके लिए शुद्धि चाहिए। मैं अपनी बॉडी को वापस 200 साल पहले या 300 साल पहले का जो व्यक्ति था उससे कनेक्ट कर रहा हूं, यानी कि वो जिस लेवल का उसका न्यूरो स्ट्रक्चरली जिस लेवल के स्टिमुलाई से वो ऑपरेट करता था और वो रिस्पॉन्ड करता था, मुझे वहां पे लेके जाना है अपने आप को। हेल्थी सेक्सुअल इंडिविजुअल बनना चाहता हूं। ATTACK MODE जो मैंने बनाया है सिस्टम, उसको मैं बहुत बेटर वे में कहूं तो मैं तलवार दे रहा हूं, उसको हाथ में लेकर अगर देखते रहोगे तो भी चूती हो तुम, तुम्हें उसको चलाना है। सात से सत्तर दिन भोसड़ी उसको चलाओ, तब देखो तुम दुनिया काट रहे हो। लेकिन उसके पहले तुम्हें खुद अपने दिमाग में आइडियोलॉजिकली एंड स्पिरिचुअली शुद्धि को एक्सेप्ट करना है। कचड़े के साथ नहीं चल सकते ना, कॉन्ग्रुएंट ही नहीं है दो चीजें भाई। तुम सेल्फ सैबोटाज करते रहोगे, तुम वापस फिर कहते रहोगे सात दिन बाद मुझे रीसेट करना है, मुझे रीसेट करना है, अरे भाई मेरा काम नहीं हो रहा, अरे यार ये नहीं हो रहा, अरे भाई मैं सिस्टम को तुम जानबूझ के छोड़ दोगे करना, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हें पता है मैं हरामखोरी करूंगा तो मैं सिस्टम ना करूं वो बेटर है यार, वो तलवार का प्रयोग ना करूं वो बेटर है ना भाई। तू एक साल में अपनी इनकम डबल कर सकता है, अपनी स्पीकिंग स्किल्स डेवलप कर सकता है, बेटर कर सकता है, डबल कर सकता है, अपने रिश्ते बेहतर कर सकता है, स्ट्रांग कर सकता है, इज्जत कमा सकता है समाज में। तू बहुत बढ़िया, अगर तेरे को प्रेम चाहिए जीवन में, प्यार चाहिए, रिश्ते चाहिए, वो भी बना सकता है। और सबके लिए तेरे को शुद्धता से पहले बढ़ना पड़ेगा, दिमाग में शुद्धि लानी पड़ेगी, तेरे को अपना राजा बनना पड़ेगा। और राजा के लिए ये सारी चीजें मैं तुम्हें बता रहा हूँ, लास्ट तीन वीडियो तीनों देखो भाई जो, जो मेरे हैं, ठीक है। एक जो एक घंटे वाला वीडियो है, उसके बाद तुम्हारा सेलिब्रिटी वाला वीडियो, जो ये तीसरा शुद्ध शुद्धि पे मैंने जो वीडियो बनाया। हम तो बस पॉन की माँ चोद देते हैं, हमें लगता है व्यूज आ जाएंगे। अरे भोसड़ी के उसकी गहराई पे जाओ तो क्यों, थोड़ा सा शर्म आएगी सुनने वाले को, आने दो, सच्चाई है। लेकिन शर्म अगर आ रही है और तुम्हें तुम्हारा परछाई दिख रही है, फिर तुम्हारे को अपनी खुद की शक्ल दिख रही है शीशे में भोसड़ी के, तो सच्चाई है, और वो सच्चाई बहुत इंपॉर्टेंट है बाहर आना, क्योंकि दूसरा कोई लाएगा नहीं। तेरे तो एक्सपोज कैसे हो रहा है तू, कैसे फिर तू शुद्धि को एक्सेप्ट करेगा? तो तेरे को पता नहीं तेरे जो सबसे अंदर डीप छुपा हुआ जो तेरा व्यवहार है वो तेरी कैसे गांड मार रहा है भाई, वो समझाना है ना तुझे। तो माफ करना भाई अगर कोई देख रहे हो बुजुर्ग हो कुछ वो कहोगे भाई अभी भी भारते ही हैं तो बुरा तो लगता ही, कोई अगर बुजुर्ग हो हमसे बड़ा कोई देख रहा हो उसके सामने सब बातें कर रही हूँ, लेकिन भाई जी या भाई साहब या अंकल जी या जो भी हो, जरूरी है इस जनरेशन को समझाने के लिए ऐसे बोलना। इनको एंटरटेनमेंट चाहिए भड़वों को, इनको ऐसे समझ में नहीं आती, इनको चाहिए आपको भैया पहले हरामी भी बनना है, लेकिन फिर इनको उसी लैंग्वेज में बहुत डीप सेंसिबल बातें करके समझा देना है। जितने लोग हो अगर कुछ समझ में आए शुद्धि मूवमेंट को एक्सेप्ट करो, करो, आज से नहीं कल से नहीं। और ATTACK MODE अगर ले चुके हो तो बहुत बढ़िया बात है, अब उसको पूरा देख चुके हो, जितने नोट्स बना चुके हो उसको इंप्लीमेंट करना शुरू करो, पॉइंटेड जर्नलिंग स्टार्ट करो, सेल्फ नॉलेज सेल्फ अवेयरनेस सब चीजों तुम सात दिन में इतने खतरनाक लेवल पे अचीव कर चुके होगे जिसकी कोई हद नहीं है। ये जितनी मैंने बातें करी, जितना बिहेवियर है तुम डॉक्यूमेंट कर सकते हो, देखो तो अपने आप को एक्सपोज करो, तुम खुद कर सकते हो जो मैं तुम्हें जिस तरह से कर रहा हूं, ठीक है। चल भाई।